सुप्रीम कोट ने लेडी ओफ जस्टिस यानी न्याय की देवी की नई मूर्ती लगाई गई है इस मूर्ती की आखों से पट्टी हटा दी गई है जो अब तक कानून के अंधे होने का संकेत देती थी मई उसके हाथ में तलवार की जगा सविधान की किताब दी गई है यह मूर्ती सुप्रीम कोट के जजो की लाइबरेरी में लगाई गई है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस नई मूर्ती को सीजे आई डिवाई चंदर चूड ने ओडर दे कर बनवाया है इसका उद्देश यह संदेश देना है कि देश में कानून अंधार नहीं है और यह सजा का प्रतीक नहीं है पुरानी मुर्ती की आख पर पट्टी यह दर्शाती थी कि कानून की नजर में सब बराबर है जबकि तलवार ऑथोरिटी और अन्याय को सजा देने की शक्ती का प्रतीक थी हाला कि मुर्ती के दाए हाथ में तराजू बरकरा रखा गया है क्योंकि यह समाज में संतुलन का प्रतीक है तराजू दर्शाताय की कोड किसी नतीजे पर पहुँशने से पहले दोनों पक्षों के तथ्यों और तरकों को देखते और सुनते हैं इस मुर्ती को ब्रिटिक शासन की विरावसत को पीछे छोड़ने की कोशिश के तोर पर देखा जा रहा है हाली में भारत सरकार ने ब्रिटिक शासन के सवे से लागू इंडियन पिनल कोड कानून की जगह भारती नियाय सहिंता कानून लागू किया था लेडी ओफ जस्टिस की मुर्ती में बदलाव करना भी इसी कड़ी के तहत उठाया गया कदम माना जा सकता है